यूँ तो मा आपनी बेटी की क्रहस्ती समवारने का काम करती है। मगर लंदन में हुई एक घटना के तहट मा ही अपनी बेटी का घार उजाडने का कारण बन गई। दरसल एक युवदी शादी के बाद अपने हनीमून पर अपनी मा को भी साथ ले गई थी। वहां पति-पत्मी की बजाए, दामाद और सास की केमिस्ट्री बनती हुई नजर आई। हद तो ये कि सास ने अपने ही दामाद की अलाद को जन्म दिया है। मामला लंदन के विकह नयम का है। यहां रहने वाली और इनकी शादी पॉल नामक युवक से हुई थी। वह शादी से इतनी खुश थी कि वे अपने हनीमून पर अपनी मा को भी साथ ले गई। इस दौरान पॉल वर उसकी मा के बीच बेहतरिन केमिस्ट्री दिखी। सास और दामाद का रिष्टा देख उसे शक्म नहीं हुआ। लेकिन शादी के महजाठ अपते बाद लॉरेन को सच्चाई का पता जल गया। उसका पती पॉल घर से चला गया और लॉरेन की मा के साथ रहने लगा। नौ मैने बाद लड़की की मा ने पॉल के बेटे को जन्म दिया। ये बात सुनकर लॉरेन के होशोड गये। लॉरेन ने अगस्त 2004 में पॉल से शादी की थी। वहीं 2005 में लॉरेन की मा जोली उसकी बच्चे की मा बनी। इस घटना के इतने साल बीच जाने के बाद अब लॉरेन ने ये किसा सोशल मेडिया पर शेयर किया है जो इन दिनों काफी वारल हो रहा है।